नमस्कार बाईयो ये देखिए वाटर रिचार्ज के लिए बोरिंग करवाई हुई है रात को गाउर मानार मानी में जो हरियाना करनाल जिले का है बेंकर बारिश हुई थी यहाँ पर और जीमिदारों की फसले डूब चुकी हैं दूर दूर तक पानी ही पानी नजर आ रहा है हमने फेसबुक पे पहले देखा था किसी सरदार जी ने वीडियो डाल रखा था वाटर रिचार्जिंग का तो उसको देखकर हमने भी अपने खेट में वाटर चार्ड करने के लिए बोरिंग करवाया है ये देखिए लगबग एक मोटर के बराबर का पानी इस बोरिंग में जा रहा है अगर ये 24 गंटे ऐसे ही चलता रहता है तो हजारों लीटर पानी इकठा किया जा सकता है हमारी किसानों से यही कुजारिश है कि जो खेट नीचे हैं जहां पर पानी इकठा होता है बारिश का वहाँ पर ये बोरिंग करवाये जाएं और वाटर लेवल को उपर लाया जाए बीजेपी सरकार को हमने समर्थन दिया है बीजेपी सरकार भी काफी गहनता से इस चीज के पिछे पड़ी हुई है कि वाटर लेवल को बचाया जाए किसी तरह भी बचाया जाए ये देखिए जो किसान भाई हैं दरेंदर कुमार कमबोज इन्होंने अपने खेत में वाटर लेवल के लिए ये बोरिंग करवाया है लगबग इस टैम धान में दो से धाई फुट पानी भरा हुआ है धान सारा डूबा हुआ दिखाई दे रहा है इस भाई ने पिछले साल ये बोरिंग करवाया था पिछले साल भी लगबग इस बाई की साथ आठेकर फसल थी जो डूबी हुई थी और इस बोरिंग की वज़ा से फसल को बचा लिया गया था इस से वाटर लेवल भी उपर आता है और किसान भाई की फसल भी बचती है अतै हमें अतै आप सब किसान भाईयों से गुजारिश है जिस जिस किसान भाई के खेत निच्चे हैं जहां पर बारिश का पानी कठा होता है महां पर बोररिंग करुआ जाए और वाटर लेवल को भी उपर ले आया जाए ताकि किसान भाई की फसल भी बच सके और वाटर भी उपर आ सके सरकारों से मुआवजा मांगने की वजाए खुद रिचार्ड वाटर लेवल करें और वाटर उपर आयेगा इससे फसल भी बचेगी और जिमिदार की फसल खराब भी नहीं होगी और सरकार को भी इस चीज का फायदा है कि वाटर उपर आ रहा है हमें सरकार से भी गुजारिश है कि जो नीचे एरिये हैं उनमें सरकारी पैसे की मदद से भी दो-चार बोर करवाने चाहिए ताकि किसानों का भी फायदा हो और सरकार का भी फायदा हो ताकि water level नीचे ना जाए धन्यावाद